बीकन एर के बाद अब बाड मेर में जमीन धसने का मामला या सामने दो किलो मेटर लंबे इलाके में जमीन में आई दरार बड़े छोटे हुए गड़े बीकन एर के बाड बाड मेर मेर में करीब दो किलो मेटर लंबे सेतर में जमीन धसने से दरार आ गई मामला बाडमिर जिल्ले के नागणा में क्रूड ओयल प्रोडेक्शन एलाके का हैं या मंगला प्रोसेसिंग टर्मिनल के तेल के कुवे नंबर 3 से 7 के बीच जमीन धस गई और दरार देख लोग हैरान हो गए जिल्ला प्रशासन क्रूड ओयल कंपनी कैर अनरजी, जिल्ला कलेक्टर निसान्त जैन का कहना है की टीम में मौचे पर जाकर जाँच कर रही हैं जानकरी के अनुसार नागणा एलाके में क्रूड ओयल प्रोडक्शन का काम 15 साल से लगातार चल रहा है कमपनी के अलग-अलग वेल पेड बने हुए हैं सोमवार सुबह ग्रामीन वेल पेड नमबर तीन के नजदीक से निकल रहे थे इस दोरान उन्होंने उसके पास तंसी जमीन गड़े और दरार देखने पर परसासन को सूचना दी एडियम राजंदर सिंग चांदावत ने बताया कि सूचना मिलते ही तैसिलदार विकास अधिकरी और रेविन्यू टीम को मौके पर बेजा गया है कमपणि के भू विगयनिक और हमारे विबाग के विगयनिक उसे पता करवा रहे ही कि दरार आने से पीछे कौन सी वज़े हो सकती है जांच चल रही है, डेट 2 किलूमिटर एरिया में दरार आई है, दो से तीन जगे दरार रहे हैं कहीं दरार ज़्याता है तो कहीं कम है